Hello guys, this is Swadesh Singh and now you watching crypto beginner. तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करेंगे, आप यहाँ पे कभी-कभी यहाँ पे metamask में अगर जो आपने कोई टोकन यहाँ पे भेजा है, कोई कॉइन भेजा है, पर यहाँ पे रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है, तो उस कंडीशन में यहाँ पे आपको क्या करना है। यहाँ पे गाइस मैंने अपने Binance अकाउंट से यहाँ पे metamask में यहाँ पे कोई टोकन यहाँ पे मैंने ट्रांसफ़र किया था। ये मेरा विड्रॉल हिस्ट्री है। तो यहाँ पे मैं ये मेरा टोकन यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, तो इस केस में हमें क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे गाइज़ पहले आपको नेटवर्क देखना है कि आपने किस नेटवर्क से भेजा था। तो यहाँ पे मैंने इथीरियम नेटवर्क से भेजा था। तो यहाँ पे विड्रॉल हिस्ट्री आपको जो नहीं निकालनी आती है तो यहाँ पे आपको अपना विड्रॉल हिस्ट्री निकालना है। ठीक है, आप हर यहाँ पे एक्सचेंज का अलग होता है, डिपेंड करता है आपने यहाँ पे किस एक्सचेंज से भेजा होगा। तो यहाँ पे हिस्टो विड्रॉल हिस्ट्री में देखना है कि आपको नेटवर्क देखना है किस नेटवर्क से भेजा था। मैंने यहाँ पे ईथ नेटवर्क से भेजा था और यहाँ पे मैंने 6.4 लिंक यहाँ पे भेजे थे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, तो यहाँ पे मेक श्योर करना है कि आपके metamask में यहाँ पे ईथ नेटवर्क यहाँ पे ऐड हो। तो पहले चेक कर लेते हैं यहाँ पे मेरे पास इथीरियम नेटवर्क ऐड है कि नहीं। तो इथीरियम नेटवर्क यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे ऐड होता है metamask में। अगर जो यहाँ पे आपके पास अगर जो नेटवर्क ऐड नहीं है, सपोज़ कीजिए यहाँ पे कोई दूसरा नेटवर्क होता तो यहाँ पे आपको ऐड नेटवर्क के बटन पे क्लिक करना होता और यहाँ पे आपको हेयर के बटन पे क्लिक करना होता। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करते तो यहाँ पे नेटवर्क की लिस्ट आ जाती। जो भी यहाँ पे नेटवर्क आपको यहाँ पे ऐड करना होता वो आपको यहाँ पे सर्च करते, जो भी नेटवर्क ऐड करना होता तो यहाँ पे सर्च करते और यहाँ पे आपको कनेक्ट वॉलेट का ऑप्शन मिल जाता। तो यहाँ पे कनेक्ट वॉलेट के बटन पे क्लिक करना और जैसे यहाँ पे कनेक्ट वॉलेट के बटन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे एक आपका जो वॉलेट है यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे कोई भी आपको चेन ऐड करना हो, यहाँ पे जैसे कावा ई वी एम चेन मुझे ऐड करना नेटवर्क, तो ऐड के बटन पे क्लिक करना है। और ऐड के बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पॉपअप आएगा। तो यहाँ पे अब अप्रूव के बटन पे क्लिक करना है आपको। यहाँ पे जैसे अप्रूव करते हैं आपका नेटवर्क यहाँ पे नेटवर्क एडेड यहाँ पे ऐड हो चुका है। यहाँ पे आपको कैंसिल कर देना, या पे आप यहाँ पे स्विच नेटवर्क पे क्लिक कर सकते थे। तो यहाँ पे मैं नेटवर्क को स्विच नहीं करना चाहता हूँ, यहाँ पे मैं कैंसिल कर देता हूँ। और यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे अपने वॉलेट में जाना है। वॉलेट्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको वो टोकन यहाँ पे ऐड करना होगा। तो यहाँ पे आपको इंपोर्ट टोकन्स के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको वो टोकन सर्च करना है जो यहाँ पे आपने टोकन यहाँ पे भेजा था। अगर जो यहाँ पे मैंने लिंक भेजा था तो यहाँ पे मैं लिंक सर्च करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं लिंक यहाँ पे सर्च करने से आ जा रहा है। अगर यहाँ पे वो टोकन सर्च करने पे नहीं आ रहा है तो आपको custom token करके यहाँ पे आपको टोकन का एड्रेस डाल के यहाँ पे आपको यहाँ पे ऐड करना होगा। तो टोकन का एड्रेस कैसे फाइंड करेंगे, तो यहाँ पे पहले देखना है कि यहाँ पे किस नेटवर्क पे मैंने भेजा था। यहाँ पे ईथ नेटवर्क से भेजा था, तो यहाँ पे हम इसका ट्रांजैक्शन आईडी यहाँ पे कॉपी करेंगे। सबसे पहले ट्रांजैक्शन आईडी हम कॉपी करने के बाद यहाँ पे आपको अपने क्रोम में ईथ स्कैन खोल लेना है। अगर जो यहाँ पे आपने बीएनबी से किया था तो यहाँ पे आपको बीएससी स्कैन खोलना है। तो यहाँ पे ईथर स्कैन की साइट पे जाना है और इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च एड्रेस पे वो यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी पेस्ट करनी है और यहाँ पे सर्च के बटन पे क्लिक करना है। और जैसे यहाँ पे सर्च करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मेरी ट्रांजैक्शन डिटेल्स आ चुकी है और यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे देख सकते हैं, कॉन्ट्रैक्ट लिखा हुआ है और यहाँ पे चेन लिंक टोकन, तो यहाँ पे इसको यहाँ पे आपको कॉपी कर लेना है। जैसे यहाँ पे इसको कॉपी करना है, कॉपी करने के बाद यहाँ पे आपको अपने metamask वॉलेट में आना है और यहाँ पे आपको custom token पे क्लिक करके टोकन एड्रेस में ये यहाँ पे पेस्ट कर देना है और आपको थोड़ा वेट करना है। यहाँ पे टोकन सिंबल और ये टोकन डेसिमल यहाँ पे अपने आप ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे चलिए थोड़ा ऐड वेट करते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑटोमेटिक यहाँ पे ये फिल हो चुका है और यहाँ पे आपको इंपोर्ट के बटन पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे इंपोर्ट के बटन पे क्लिक करते हैं, ये आपका टोकन यहाँ पे ऐड हो जाएगा और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ही देर में यहाँ पे मेरा टोकन रिफ्लेक्ट करने लगा यहाँ पे 6.4 लिंक। तो गाइस उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। कोई यहाँ पे आपके पास अगर डाउट हो तो यहाँ पे कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।